नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का बहुत बहुत हमारे चैनल कोसी इलक्रोनिक्स में दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ पिक्सल एलेडी के उपर जी हाँ दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ पिक्सल एलेडी के उपर बहुत सारी लोगों का बहुत दिनों से एक question होता है कि सर पिक्सल LED कैसे पहचाने है ठीक है तो इसका कोई rule बताओ कि इसको कैसे पहचाने कि कौन सा पिक्सल अच्छा है या कौन सा घटिया है या कौन सा कुछ दिन चलेगा और किसका life कितना दिन रहेगा तो इसके लिए कोई hard and fast rule नहीं है इसके लिए try and test method तो मैं 4 साल से लगवग पिक्सल का काम कर रहा हूँ तो अपने opinion के awarding जो मुझे best लगता है तो मैं आप लोगों के साथ share करने वाला हूँ और साथ ही अभी का current price भी जानेंगे हम लोग कि अभी wholesale market का क्या price चल रहा है अगर आप bulk में pixel buy करते हैं तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा अगर आप हमारे चैनल पे new हैं तो हमारे चैनल को subscribe करें ताकि pixel LED और lighting से related latest update आपको मिलता रहेगा ठीक है जैसा कि मैं बता रहा था कि आपको कि मैं pixel LED के बारे में आपको बताऊंगा तो यहाँ पे जो है आज हमारे पास तीन quality के pixel है जो market में काफी trend है और इसका life भी काफी अच्छा है और यह life कैसे हम लोग decide के कि इसका life अच्छा है यह हम use करके बताए हम sale करके बताए हम खुद use भी किये और बहुत सारे लोग हमारे से purchase करके अपना-पना feedback रखें उस basis पे हम आपको बताने वाले हैं कि यह pixel LED अच्छा है और तीनों के बीच में difference क्या है LED के thickness क्या है ठीक है brightness का क्या difference है तो यह सब अभी हम लोग test करके देखने वाले तो चलिए चलते हैं इसके ओर और समझते हैं कि यह तीन variant में क्या difference है जैसा कि मैंने बताया कि हमारे पास तीन variety के pixel है यहाँ पे आपको चार दिख रहे हैं यह चार मैं इसलिए लेकर आया हूँ कई बार क्या होता है कि यह जो है जो आप cap देख रहे हैं जिसमें अंदर में liquid feel होते हैं वो कई बार blueish type के होते हैं कई बार transparent type के होते हैं ठीक है तो आप कभी इस पे मत जाईएगा कि blue color का है तो pixel अच्छा होना चाहिए और यह transparent है तो अच्छा नहीं होना चाहिए यह कोई parameter नहीं है pixel को test करने का हम भी pixel जो use कर रहे हैं यह आप देख पा रहे हैं यह दो lot के माल है एक ही company के थोड़ा सा आपको difference देखने को मिल रहा है और wire भी थोड़ा सा color का difference देखने को मिल रहा है तो इसके उपर कभी नहीं जाना है कि आपको यह blue वाला अच्छा होगा और यह वाला अच्छा नहीं होगा इसलिए मैंने यह आपको 2 quality का एक जैसा लेकर आया तो अभी हमारे पास अब बचे हैं 3 ठीक है 3 को जो है मैं एक एक करके आपको दिखाता हूँ तब से पहले यह ले लेता हूँ यह अभी low budget में और अच्छा pixel है और अच्छा काम भी कर रहा है इसमें difference क्या है इसकी LED जो है compare to दूसरे वाली की छोटी है ठीक है अब आपको camera में दिखनी रहा होगा उतनी clear तो मैं तब से पहले cap दोनों का जो cap है वो दिखा देता हूँ यह छोटा बोड़ा आपको दिख रहा होगा यह cap का difference तो आराम से दिख रहा है बाकी LED का difference के लिए मैंने यहाँ vernier caliper ले रखा है ठीक है तो यहाँ पे जो है हम इसे 0 पे set करते हैं और पहले इसके LED का thickness measure करते हैं जो हमारा छोटा वाला पिक्सल है ठीक है यहाँ पे देखे एप्रोक्स 7.12 या 13 या आथ पास जा रहा है इस LED का जो है अब मैं यह वाले का measure करता हूं यह 7.69 का जा रहा है ठीक है इसकी LED जो है इसके comparison में मोटी है और इसका इसका जो brightness है कम है यह वाली LED जो मोटी वाली LED है जिसका cap side भी बड़ा है और LED side भी बड़ा है इसका price भी जादा है और इसके brightness भी जादे है ठीक है अगर आप छोटा मोटा काम के लिए यूज करना चाते हैं जैसे चकड़ी बनाना आप यह वाले भी यूज कर सकते हैं इससे भी दोनों काम होगा लेकिन यह आपको थोड़ा सस्ता पड़ेगा ठीक है मैं bulk price बता देता हूँ आज अभी के market में इसका price जो है काटून वाला 5 रुपे 30 पैसे का है without GST और यह जो है आपको 5 रुपे 80 से 90 पैसे का देखने को मिलता है ठीक है दोनों में wire quality लगबग same है PVC wire है number of copper wire अंदर में 5 ही है इसमें भी 5 है ठीक है अब मैं एक बड़ी आपको cap के thickness को दिखा देता हूँ तो मैं इसे 0 पे set कर लाए यह 10.86 है और छोटे वाले का हमारा 10.71 था I think 10.1 तो आप देख पा रहे हैं कि इसके जो दोनों पिक्सल है उसके LED में भी difference है और इसके thickness में भी difference है ठीक है मैं आप तीसरे pixel की बात कर लेता हूँ यह gel wire का pixel है ठीक है इसके अंदर जो copper wire है हो 7 है और इसका price जो है एक पिक्सल 9 रुपे का है ठीक है बस इसमें जो है IC जो है WS 281 ही गया रहा है इसमें भी 281 ही गया रहा है इसमें भी 281 ही गया रहा है बस यह कुछ difference है इसके gel wire काफी अच्छे है glue काफी अच्छा डला हुआ है और साथ में जो है इसकी finishing काफी अच्छी है तो इसका price भी अच्छा है अब जो है ये तो market में कोई competition नहीं दे रहा है क्योंकि ये बिल्कुल ही अलग item है अब इन दोनों को check करते हैं हम लोग और देखते हैं क्या इन दोनों के brightness में difference है और फिर आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर मेरे पास है lab bench power supply तो यहाँ पर हमने बड़े वाले pixel को लगा दिया है controller से और अब जो है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ये कैसा चल रहा है ठीक है normally आप ऐसे brightness का अंदाजा नहीं लगा सकते हैं वीडियो में जब actually आख से देखेंगे तो आपको फरक नजर आने वाला है ठीक है मैं इसे भी on कर देता हूँ छोटे वाले को ठीक है यह हमारा छोटा वाला है तो आप देख सकते हैं कौन ता ज़्यादा brighter है आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं ठीक है और एक चीज़ का ध्यान रखना है दोस्तो पिक्सल जो है आपके बहुत सारी लोगों कम्प्लेन आता है उनका पिक्सल बहुत खराब भी होता जल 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 दी तो आपको यह ध्यान रखना है कि तिरिफ पिक्सल अच्छी quality लेने से काम नहीं होगा आपको power supply का भी ध्यान रखना होगा अगर power supply local होगा उसके voltage में fluctuation होगे तो वो पिक्सल के IC को खराब करेंगे पिक्सल खराब होना मतलब उसके IC खराब होने IC को अगर proper voltage मिलेगा तो आपका IC जल दी damage नहीं होगा ठीक है यह रहा आपका दोनों पिक्सल का difference बाकी price मैंने बता रखा है एक 5.30 पैसे का है और एक 5.90 पैसे का है यह हमेंने wholesale price दे रखा है बाकी 10.50 पांच पीस का price आप हमारे website पे check कर सकते हैं bulk में मंगानी के लिए आपको मैं अपने swap का address डाल रहा हूँ नीचे description में आप वहाँ पे आकर ले सकते हैं बाकी हमें आप WhatsApp पे contact कर सकते हैं तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही thank you वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को like कर दीजेगा और कोई इसमें जानना है कुछ तो आप नीचे कमेंट कीज़ेगा thank you